हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि Kanpur University ने डेट अनाउंस कर दी बैक पेपर की। सो दोस्तों, पहला जो पेपर है हमारा, हमारे जो स्टूडेंट हैं फर्स्ट सेमेस्टर के, उनका जो बैक पेपर लगा था उसका है दोस्तों। तो दोस्तों उसी के ऊपर आज हम लोग वीडियो बना रहे हैं। political science का जो पहला पेपर होगा उसके बैक पेपर के लिए हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर लेके आए हैं। यूनिट फर्स्ट के नेक्स्ट यूनिट के हम लोग कल अपलोड करेंगे दोस्तों। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला पॉइंट है, पॉलिटिक्स शब्द की उत्पत्ति यूनानी भाषा के पॉलिस शब्द से हुई है, जिसका उस भाषा में अर्थ है नगर राज्य। तो इसमें क्वेश्चन आपसे तीन तरह से पूछा जा सकता है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि पॉलिटिक्स शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई, तो आप कहेंगे यूनानी भाषा से हुई है। अगर आपसे पूछते हैं कि पॉलिटिक्स शब्द कौन से शब्द से लिया गया, तो आप कहेंगे पॉलिस शब्द से लिया गया है। अगर आपसे पूछते हैं पॉलिस शब्द का क्या अर्थ होता है, तो आप कहेंगे नगर राज्य होता है। तो दोस्तों इस तरह से इस क्वेश्चन के भी तीन क्वेश्चन बन जाएंगे। ओके, सो हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू, अगर आपसे ये पूछता है कि राजनीतिक विज्ञान की उतनी ही परिभाषाएं हैं जितने की राजनीति के लेखक या किसने कहा था, तो आप कहेंगे गार्नर ने कहा था। सिंपल है। जो नेक्स्ट पॉइंट हम लोग थर्ड पढ़ेंगे वो इसी के बेस्ड पे मैंने डिवाइड कर दिया था, वो एक ही पॉइंट था, मैंने उसको डिवाइड कर दिया था आप लोगों को समझाने के लिए। सो, फिर भी अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से राजनीतिक विज्ञान की विभिन्न परिभाषाओं को दो वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। मीन्स कि अगर पहले तो यानी कहा जाता है कि राजनीतिक विज्ञान की उतनी ही परिभाषाएं हैं कि जितने की राजनीति के लेखक हैं, बट फिर भी जो हम लोग उसको दो पार्टों में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट होता है परंपरागत दृष्टिकोण, सेकंड होता है व्यवहारवादी दृष्टिकोण। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एंड आपसे अगर ये भी क्वेश्चन पूछा जाए कि ये किसने कहा था कि परंपरागत दृष्टिकोण व्यवहारवादी दृष्टिकोण को दो वर्गों में किसने विभाजित किया, तो आप कहेंगे गार्नर ने ही विभाजित किया था। अभी तक हम लोग देख रहे थे तो ये इन्हीं तीन क्वेश्चन में ही हमारे छः से सात क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, उससे ज़्यादा ही इनफैक्ट हो चुके होंगे। सो दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन हम लोग का आता है परंपरागत दृष्टिकोण। इसको भी तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है किया जा सकता है। तो पहला क्या है, पहले हम ये देख लेते हैं, फिर अच्छे से अंदर से पढ़ेंगे। राजनीतिक विज्ञान केवल राज्य का अध्ययन पहला है, दूसरा राजनीतिक विज्ञान केवल सरकार का अध्ययन है दूसरा है, एंड थर्ड है राजनीतिक विज्ञान राज्य सरकार दोनों का अध्ययन है तीसरा है। ओके, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो जो पहला था दोस्तों, इसको हम लोग पढ़ते हैं। राजनीतिक विज्ञान केवल राज्य का अध्ययन है। अकॉर्डिंग टू डॉक्टर गार्नर के अनुसार राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन का आरंभ और अंत राज्य के साथ होता है। अगर आपसे पूछा जाता है एग्जाम में ये किसने कहा था कि राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन का आरंभ और अंत राज्य के साथ होता है, तो आप कहेंगे डॉक्टर गार्नर ने कहा था। ओके दोस्तों, पॉइंट नंबर बी की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि राजनीतिक विज्ञान सरकार से संबंधित है, उस सरकार से जिसका आधार व्यापक अर्थ में प्राधिकार का मूलभूत विचार है, अगर आपसे ये पूछा जाता है ये किसने कहा था, तो आप कहेंगे लिकॉक ने कहा था, लिकॉक के अनुसार ये है। ओके दोस्तों, पॉइंट नंबर थर्ड की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
पॉइंट नंबर थर्ड है, राजनीतिक विज्ञान राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि राजनीतिक विज्ञान राज्य और सरकार की सामान्य समा, समान समस्याओं का अध्ययन करता है, ये किसने कहा है, तो आप कहेंगे गिलक्राइस्ट ने कहा है ये। ओके दोस्तों, अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट यानी सेकंड व्यवहारवादी दृष्टिकोण पे। अब इसमें अगर आपसे पूछा जाता है कि राजनीतिक विज्ञान का अभिष्ट व राजनीति है जो यह बताए कि कौन क्या कब और कैसे प्राप्त करता है, ये किसने कहा था, लॉसवेल ने कहा था। ओके दोस्तों, अगर आपसे एग्जाम में पूछा पूछता है कि ये किसने कहा था कि किसी भी राजनीतिक व्यवस्था में शक्ति, शासन अथवा सत्ता का बड़ा महत्व, तो आप कहेंगे रॉबर्ट एडन ने कहा था। ओके दोस्तों, अगर आपसे पूछते हैं, उससे पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये यहीं तक था दोस्तों। ओके, अब मैं आपको कुछ चीज़ें बता दे रहा हूँ दोस्तों। व्यवहारवादी में, व्यवहारवादी में दोस्तों ये दो ही पॉइंट है, फाइव सिक्स, नेक्स्ट जो सेवन एट नाइन टेन वो अलग से दोस्तों पॉइंट है, इसलिए उसको एक में मत आप लोग लीजिएगा। आपसे मैंने कुछ कहने जा रहा था, हाँ दोस्तों, अगर आपसे पूछता है जैसे कि राजनीतिक विज्ञान केवल राज्य का अध्ययन है, ये किसने कहा था, आप डॉक्टर गार्नर बता ही देंगे दोस्तों, आप रिवीजन करते रहिएगा दोस्तों। अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हम लोग यहाँ पे आ गए थे सेवन पॉइंट, यहाँ से नया क्वेश्चन स्टार्ट होता है। राजनीतिक विज्ञान सामाजिक विज्ञान का वह अंग है जिसमें राज्य के आधार तथा सरकार के सिद्धांतों पर विचार किया जाता है। अगर आपसे ये पूछता है तो आप पॉल जेनेट का नाम कर दीजिएगा दोस्तों। एट क्वेश्चन, अगर आपसे ये पूछता है कि राजनीतिक विज्ञान का संबंध राज्य तथा उसके साधन सरकार से, तो आप कहेंगे डिमा। ओके दोस्तों, एंड नाइन क्वेश्चन दोस्तों है कि अगर आपसे पूछता है कि राजनीतिक विज्ञान राज्य व सरकार की सामान्य समस्याओं का अध्ययन करता है, ये किसने परिभाषा दी थी, तो आप कहेंगे गिलक्राइस्ट ने ये परिभाषा दी थी दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ओके नेक्स्ट, अगर आपसे पूछता है क्वेश्चन राजनीतिक विज्ञान के विभिन्न क्षेत्र क्या हैं, वैसे तो ये मेनली तीन इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, राज्य का अध्ययन, सरकार का अध्ययन, मनुष्य का अध्ययन। बट अकॉर्डिंग टू CLP जितने भी दोस्तों मेरे पास थे मैंने आपको इसमें बता दिए दोस्तों। आ, आपके सामने दोस्तों छः ऑप्शन है दोस्तों, राज्य का अध्ययन, सरकार का अध्ययन, मनुष्य का अध्ययन, संघ एवं संस्थाओं का अध्ययन, अंतर्राष्ट्रीय कानून एवं संबंधों का अध्ययन, वर्तमान राजनीतिक समस्याओं का अध्ययन। सो दोस्तों आप लोग उसमें अगर ये पूछा जाए क्वेश्चन कि कौन कौन से विभिन्न क्षेत्र, अगर आप में को इसमें से कोई भी ऑप्शन मिलता है तो दोस्तों आप टिक करके आ सकते हैं। इलेवन, अगर आपसे पूछता है राजनीतिक समाजशास्त्र समाजशास्त्र की एक शाखा है जिसका संबंध मुख्य रूप से राजनीति और समाज में अंतक्रिया का विश्लेषण करना है, तो यह किसने कहा था? अगर आपसे पूछता है तो आप कहेंगे डाउजे तथा यूज ने कहा था।
Okay, question number twelve. Question number twelve की पहले से बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको किसी सब्जेक्ट पे, किसी एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए, कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ दोस्तों कमेंट करके आप मुझसे डिमांड कर सकते हैं दोस्तों, अगले दिन आपको मिल जाएगी वीडियो। सो दोस्तों ट्वेल्व क्वेश्चन आपसे कहता है राजनीतिक समाजशास्त्र को समाज एवं राजनीतिक व्यवस्था के तथा सामाजिक संरचनाओं एवं राजनीतिक संस्थाओं के पारंपरिक अंतः संबंधों के अध्ययन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। ये किसने कहा था? लिपसेट ने कहा था। ओके, थर्टीन पॉइंट, राजनीतिक विज्ञान राज्य से प्रारंभ होता है और इस बात की जांच करता है कि यह समाज को कैसे प्रभावित करता है। राजनीतिक समाजशास्त्र समाज से प्रभाव होता है, प्रारंभ होता है और इस बात की जांच करता है वह राज्य को कैसे प्रभावित करता है। किसने कहा था? बेंडिक्स ने कहा था। फोर्टीन पॉइंट है दोस्तों, राजनीतिक समाजशास्त्र में वृहद सामाजिक संरचना तथा समाज की राजनीतिक संस्थाओं के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। ये किसने कहा था? पो, पोपिनो ने कहा था दोस्तों। एंड फिफ्टीन क्वेश्चन है, राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन का संबंध संगठित राज्यों से संबंधित मानव जीवन से है। ये किसने कहा था? प्रोफेसर लास्की ने कहा था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आएगा ही आएगा, देख लीजिएगा। राज्य क्या है, राज्य क्या रहा है और राज्य क्या होना चाहिए, किसने कहा था? गिलक्राइस्ट ने कहा था, गिलक्राइस्ट ने लिखा था। दोस्तों आप लोगों को मैंने कुछ ऐसे ऐसे पॉइंट बताए जो काफ़ी बड़े हैं, जैसे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये इनकी आने के चांसेस थोड़े कम होते हैं। जैसे कि छोटे छोटे पॉइंट्स वाले जो क्वेश्चन है, जैसे कि गिलक्राइस्ट ने क्या कहा था, प्रोफेसर लॉस्की ने क्या कहा था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं दोस्तों। बट आप पढ़ लीजिएगा नॉलेज के लिए काफ़ी सारा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि csjmu का पेपर कैसे सेट होता है दोस्तों, कुछ भी आ सकता है। और दोस्तों आप लोग तैयारी करते रहिएगा दोस्तों, मैं आपसे यही कहता हूँ कि तैयारी पूरी करके जाइए दोस्तों। एंड बेस्ट ऑफ लक आप सभी लोगों को। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम लोग यूनिट टू डिस्कस करेंगे, यूनिट थ्री डिस्कस करेंगे, political science का हम लोग पूरा पेपर डिस्कस करने वाले हैं कि क्या क्या आ सकता है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। इसलिए प्लीज़ अपने एग्जाम के खातिर ही चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बता दीजिए अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेश्चन हो आपका। एंड कल हम लोग की यूनिट सेकंड आने वाली है। एंड किसी और सब्जेक्ट की भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए। थैंक यू सो मच दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो मेरी बहुत पसंद आई होगी। Okay, take care.